नमस्ते, मैं हूं आपके फाइनेंशियल एडुकेटर स्वाति और आप देख रहे हैं b wealthy, जहां पर आपको वो हर जानकारी दी जाती है जिससे आप एक समझदार निवेशक बन सके। टैक्स बचाने के लिए ELSS fund की तलाश तो शुरू हो गई होगी आपकी। आपका काम थोड़ा आसान कर देते हैं आज हम, और आज हम आपको ऐसे तीन Equity Linked Savings Scheme बताएंगे जो अच्छे और कंसिस्टेंट परफॉर्मर तो है ही, साथ ही ये तीनों अलग-अलग निवेश स्टाइल भी फॉलो करते हैं। लेकिन आगे बढ़ने के पहले वो जो सब्सक्राइब बटन दिख रहा है ना, आपको ज़रा क्लिक कर दीजिए। कर दिया? अब ठीक है, चलिए शुरू करते हैं। डिस्क्लेमर ये है कि रिकमेंडेशंस नहीं है ये, ना ही ये प्रमोशनल वीडियो है, ना ही इनमें से किसी भी फंड में मेरा निवेश है। लिस्ट में सबसे पहला नाम है Mirae Asset Equity Linked Saving Scheme Tax Saver Fund का। 2015 में ये फंड आया था। फिलहाल AUM है बीस हज़ार नौ सौ उनचास करोड़। फंड मैनेज करते हैं दी नीलेश सुराना। फंड पैदाइश से ठीक कर रहा था, लेकिन 2022 में थोड़ा लड़खड़ाया। 2023 की शुरुआत में संभलने की कोशिश की, लेकिन 2023 के अंत तक उतना नहीं संभला जितने की उम्मीद थी। वजह प्राइवेट बैंक में ओवरवेट पोजीशन, जो कि पीयर्स और बेंचमार्क की तुलना में अधिक थी। एक साल के ट्रेलिंग रिटर्न शायद आपको बहुत इंप्रेसिव ना लगे, लेकिन पाँच साल में इस फंड ने अपने पीयर्स और बेंचमार्क की तुलना में काफ़ी अच्छा किया है और एक अच्छी कंसिस्टेंसी आपको इस फंड में देखने को मिली है। निवेश की स्टाइल की बात करें तो ये fund growth at reasonable price strategy follow करता है। अभी भी इस फंड का बैंकिंग सेक्टर में एक्सपोजर साढ़े पच्चीस परसेंट के आसपास है, लेकिन fund house banking with overweight in private bank के स्टांस को मेंटेन करेगा। ग्रोथ के बाद बढ़ते हैं वैल्यू की तरफ। दूसरा नाम Parag Parikh ELSS tax saver सही मायने में वैल्यू ओरिएंटेड फंड हाउस है जो अपना पी रेशियो हमेशा पीयर्स और इंडेक्स से कम रखता है। लॉन्च से अब तक इस स्कीम के पोर्टफोलियो में at any given time more और लेस पैंतीस स्टॉक्स होते हैं, so a little concentrated portfolio. Buy and hold strategy है जिसकी वजह से चर्निंग बहुत कम होती है। चर्निंग मतलब पोर्टफोलियो में स्टॉक्स फ्रीक्वेंटली बदले नहीं जाते। फिलहाल AUM है दो हज़ार नौ सौ संतानवे करोड़ और एलोकेशन वाइज इस फंड को देखें तो 83.66% in large cap, 6.73 in mid cap and 9.6% in small cap. ये बताता है कि फंड थोड़ा कंजर्वेटिव है। 2019 से अब तक फंड ने लगातार बेंचमार्क को आउट परफॉर्म किया है। चार में से तीन साल में अपने पीयर्स से भी बेहतर रिटर्न दिया है। स्कीम के फंड मैनेजर हैं राजीव ठक्कर, उनका साथ देते हैं रुकुन ताराचंदानी, मानसी कारिया, राज मेहता और रौनक ओंकार। राजीव जी का सॉलिड ट्रैक रिकॉर्ड है Parag Parikh flexi cap scheme के साथ और इसलिए आपको दोनों स्कीम में बहुत सिमिलैरिटीज दिखेंगी।
उनतीस यानी 29 कॉमन होल्डिंग है और पोर्टफोलियो ओवरलैप है 63% का। फ़र्क दोनों में आता है इंटरनेशनल एक्सपोजर से। टैक्स सेविंग फंड में फॉरेन स्टॉक्स में निवेश की इजाज़त नहीं है और जाहिर सी बात है कि फंड साइज का तो फ़र्क होगा ही। तो Parag Parikh E L S S tax saver एक बढ़िया प्रॉमिसिंग ऑप्शन है उनके लिए जो वैल्यू इन्वेस्टिंग को अपने पोर्टफोलियो में शामिल करना चाहते हैं टैक्स सेविंग के साथ साथ। तीसरा नाम ना जो मिरे एसेट टैक्स सेवर की तरह ग्रोथ स्ट्रैटेजी फॉलो करता है, ना पराग पारिख टैक्स सेवर की तरह वैल्यू स्ट्रैटेजी। इनकी फिलॉसफी अलग है। इनकी फिलॉसफी है डेटा ड्रिवन एनालिटिकल फ्रेमवर्क को फॉलो करके स्टॉक का पोर्टफोलियो बनाना। Any guesses? Come on, give me some name. Okay, I am talking about everyone's current favourite Quant ELSS tax saver, जो कि लॉन्च हुआ था साल 2000 में। आप कहेंगे हैं इतना पुराना है ये? वेल, क्वांट म्यूचुअल फंड पहले था स्कॉट म्यूचुअल फंड, जिसे क्वांट कैपिटल ने 2018 में एक्वायर कर लिया था और उसका नाम हो गया क्वांट म्यूचुअल फंड। सो 2018 से फंड की Investment फिलॉसफी और Investment स्टाइल में बहुत मेजर चेंज हुआ। क्वांट टैक्स सेवर के फंड मैनेजर हैं वासव सहगल और Ankit Pandey. Asset under management है 7,770 करोड़। पोर्टफोलियो कॉम्पोजिशन पर एक नज़र डाल लीजिए ज़रा क्विकली। लार्ज कैप में 73.45%, मिड में 24.78 और स्मॉल में 1.77%। पिछले पाँच साल में फंड में कम से कम 20 और अधिक से अधिक तिरपन स्टॉक्स रहे हैं। फिलहाल संख्या है उनचालीस यानी 39। कहते हैं ना कि दुनिया में change is the only constant thing, ये बात इस फंड हाउस और उनकी सभी स्कीम्स पर बड़े अच्छे से लागू होती है। परफॉर्मेंस की बात करें तो 2023 में एक बम्पी शुरुआत थी साल को, लेकिन ख़त्म किया गया हाई नोट पर। ये फंड एनर्जी एनर्जी सेक्टर पर ओवरवेट था, जिसका अच्छा फ़ायदा उसको देखने को मिला। देखिए, ये fund dynamic style of money management follow करता है। स्टॉक या सेक्टर का इन्फ्लेक्शन पॉइंट पकड़ने में अभी तक इस फंड ने बड़ा अच्छा काम किया है। मोमेंटम ड्रिवन मार्केट में एक्सेप्शनल रिटर्न देने में सफल रहा है, लेकिन अगर बाजार में करेक्शन आया तो क्या ये फंड काम करेगा? वेल, इस फंड हाउस के सीआईओ संदीप टंडन का कहना है कि our thought process is very simple, if data changes we will change, we are slaves of data and at Quant we say data is God. So if something is changing we will be early and quick to react rather than saying that we would like to wait and see how it unfolds. तो जिनमें रिस्क लेने की क्षमता है और जो रिटर्न के लिए अनकन्वेंशनल स्ट्रैटेजी लेने से नहीं घबराते हैं, उनके लिए है Quant E L S S tax saver. फिलहाल के लिए इतना ही। याद रखिए कि ये रिकमेंडेशंस नहीं हैं। जिनके पोर्टफोलियो में इनके अलावा और बाकी कोई स्कीम्स हैं टैक्स सेवर की, तो वो ये कतई ना करें कि उनमें निवेश रोककर इनमें शुरू कर दे या फिर इसको भी ऐड कर दे।
याद रखिए कि कोई भी स्कीम हमेशा टॉप पर नहीं रहती है, राइट। सुना है ना हम लोग ने कई दफ़ा सुना होगा कि हड़बड़ी का जो काम होता है वो गड़बड़ी का होता है। आपको करना क्या है, वीडियो लाइक करना है और शेयर करना है, और याद रखना है कि आप हैं मेरे यानी स्वाति के साथ और हम सब हैं बहुत ही सावधानी और समझदारी के साथ अमीर बनने के सफ़र पर। कमेंट करेंगे आप नीचे वीडियो कैसा लगा, कोई फीडबैक, या फिर आप मुझे मेल कर सकते हैं ask at the rate b wealthy dot co dot in पर। वक्त देने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। आप सभी को ढेर सारा प्यार और दुलार। Stay blessed, healthy and b wealthy.